हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। अगर आप लोग पोस्ट मैट्रिक इंटर और post matric other than inter के कैंडिडेट है, अगर आप लोग जनरल ओबीसी माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं और अभी तक आप लोगों ने अपने फॉर्म को यहाँ पे फिल नहीं किया है, या तो आप लोगों ने अपने फॉर्म को कॉलेज में जमा नहीं कराया है, या तो कॉलेज वाले ने आप लोग के फॉर्म को फॉरवर्ड नहीं किया है, उन सभी छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है। यहाँ पे न्यूज पेपर में एक आर्टिकल छापा गया है जहाँ पे लास्ट डेट बढ़ाने के लिए कहा गया है। क्या है पूरा मामला वीडियो में आपको पता चल जाएगा। और मतलब लास्ट डेट एक्सटेंड होने से जिन छात्रों ने अपने फॉर्म को पहले फिल करके फाइनल सबमिट कर दिया है और हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करा दिया, क्या उनके लिए कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम होने वाला है, क्या उनकी स्कॉलरशिप आने में कुछ लेट होगी, सारी जानकारी वीडियो में मिल जाएगी। अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्कॉलरशिप का समय, ठीक है ना, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि स्कॉलरशिप के आवेदन का समय बढ़ाने की मांग यहाँ पे की गई है। और ये जो आर्टिकल है आज ही की डेट में यहाँ पे छापा हुआ है। और मैं आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है कि मेरठ, ओके, प्रदेश के कॉलेजों में स्कॉलरशिप और शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए आवेदनों के समय सीमा सभी के लिए बढ़ाने की मांग की गई है। सेल्फ फाइनेंस कॉलेज फेडरेशन ने उच्चाधिकारियों से सामान्य ओबीसी एवं अल्पसंख्यक छात्रों को भी आवेदन को, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आवेदन को मार्च तक समय देने की अपील की है। यहाँ पे देखिए वही कहा गया है कि जो जनरल ओबीसी माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, जैसे आप जो है यहाँ पे एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए 31 मार्च रखे हैं, वैसे ही मतलब आप जो है जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए भी मार्च तक यहाँ पे डेट एक्सटेंड कीजिए। यहाँ पे क्या कहा गया है, युक्त योजना में प्रदेश भर से लाखों छात्र फीस प्रतिपूर्ति और स्कॉलरशिप के लिए आवेदन करते हैं। सेल्फ फाइनेंस कॉलेज फेडरेशन अध्यक्ष नितिन यादव ने नितिन यादव के अनुसार छात्रवृत्ति योजना में एससी एसटी छात्र 31 मार्च तक स्कॉलरशिप एवं फीस प्रतिपूर्ति आवेदन कर सकते हैं। सामान्य ओबीसी अल्पसंख्यक वर्ग के छात्रों के लिए समय सीमा खत्म हो चुकी है। जैसा कि आप लोग को पता है, इसके पहले भी न्यूज आर्टिकल में ये छपा था। और जैसे कि आप लोग को पता है, अगर आप लोग जो है यहाँ पे जनरल और ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर आप लोग जो है यहाँ पे माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, तो आप लोग के लिए जो फाइनल सबमिट का लास्ट डेट यहाँ पे रखा गया था अट्ठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस रखा गया था। और हार्ड कॉपी जो है यहाँ पे 22 जनवरी रखा गया था और कॉलेज जो है फॉर्म फॉरवर्ड करने का डेट 23 जनवरी रखा गया था। तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो अपना फॉर्म यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाए थे किसी भी कारणवश।
जैसे या तो मतलब साइट प्रॉब्लम थी, एनपीसीआई नहीं हो रहा था, यहाँ पे डिजी लॉकर वेरीफाइड नहीं हो रहा था, मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम थी। और ये बात सर्वत्रिक सत्य है कि यहाँ पे जो है बच्चों का फॉर्म अप्लाई नहीं हो रहा था। उसके बावजूद भी यहाँ पे 22 जनवरी को आपको पता है कि प्राण प्रतिष्ठान था और यहाँ पे पूरे उत्तर प्रदेश के कॉलेज, यूनिवर्सिटी, इंस्टीट्यूट पूरे के पूरे क्लोज कर दिए गए थे। और इसी दिन जो है बच्चों का हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा कराने का भी लास्ट डेट था और तेईस जनवरी को जो हार्ड कॉपी मतलब फॉरवर्ड करने का डेट था। तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो या तो फॉर्म अपना अप्लाई नहीं कर पाए या तो अप्लाई तो कर दिए थे बट हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा नहीं करा पाए। और बहुत सारे छात्र ऐसे थे जो निकाल लिए थे बट उनके फॉर्म को कॉलेज वाले ने मतलब किसी भी कारण से फॉरवर्ड नहीं कर पाया। तो यहाँ पे इतने सारे छात्र बचे हुए हैं जो जनरल ओबीसी माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं। देखिए यहाँ पे तो यही बार बार कहा जा रहा है कि आपका जो है लास्ट डेट एक्सटेंड कर दिया जाए और मैं भी आप लोगों से कह रहा था कि लास्ट डेट एक्सटेंड होना चाहिए, बट यहाँ पे देखिए अगर ये मतलब इनका कहना क्या है कि आप लोग का जो डेट है यहाँ पे मार्च तक एक्सटेंड किया जाए। देखिए मार्च तक तो एक्सटेंड नहीं हो सकता, ये इंपॉसिबल है। मे बी एक्सटेंड होगा तो अगर दो दिन चार दिन के लिए ही एक्सटेंड होगा। ऐसा नहीं है कि एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए, जैसे एससी और एसटी के लिए इकतीस मार्च रखा गया है, वैसे ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए भी इकतीस मार्च किया जाए, ये इंपॉसिबल है। और अगर आपका डेट बढ़ेगा तो मैक्सिमम जो है दो दिन चार दिन, यहाँ पे हाईएस्ट जाएगा तो सात दिन तक बढ़ने वाला है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। आपके पास ओनली जो है यहाँ पे वन परसेंट का चांस है कि यहाँ पे समाज कल्याण विभाग जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए लास्ट डेट एक्सटेंड करे। जब भी यहाँ पे लास्ट डेट एक्सटेंड होता है, कुछ भी नोटिस आती है तो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। अब उन छात्रों के लिए बात करते हैं जिन्होंने अपने फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई करके हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करा दिया है। उनके अंदर एक डाउट होगा, क्या हमारे मतलब हमारे लिए लास्ट डेट एक्सटेंड मतलब एक्सटेंड होने से क्या हमारे लिए समस्या खड़ी हो सकती है? मैं आपसे कहूंगा बिल्कुल नहीं। जो भी छात्र अपना फॉर्म भर दिए हैं, कॉलेज में जमा करा दिए हैं, उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। चाहे लास्ट डेट बढ़े चाहे घटे, आपको उससे कुछ भी इफेक्ट नहीं होने वाला है। आपकी जो स्कॉलरशिप है मार्च में हंड्रेड परसेंट किसी भी कीमत में समाज कल्याण विभाग के द्वारा दी जाएगी। मे भी अगर जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले छात्रों के लिए लास्ट डेट एक्सटेंड भी होता है तो जैसे एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए स्कॉलरशिप देने का डेट यहाँ पे जून रखा गया है, तो मे भी हो सकता है कि इनके लिए भी यही डेट जून निर्धारित किया जाए जो बचे हुए छात्र हैं। बट यहाँ पे जितने भी जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले छात्र हैं, यहाँ पे 99.9% का चांस यही रहता है कि उनकी जो स्कॉलरशिप है मार्च में आ जाए। तो जो छात्र अपना फॉर्म भर के फाइनल सबमिट करके हार्ड कॉपी जमा करा दिए हैं, उनको इससे लेना देना ही नहीं है, चाहे लास्ट डेट बढ़े चाहे घटे, बस आप लोग जो है मार्च का वेट कीजिए। आपका फॉर्म जो है बीच में एक दिन जो करेंट स्टेटस है अपडेट होगा, करेंट स्टेटस में वेरीफाई रहेगा, तो आप लोग जो है हंड्रेड परसेंट एलिजिबल रहेंगे स्कॉलरशिप पाने के लिए। बाकी ये तो रही बात उन छात्रों के लिए जिन्होंने अपने फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाया था, हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा नहीं कराया था। मैंने इसके पहले भी बहुत सारी वीडियो बनाई है, जो लोग नए होंगे जाके उसको देख सकते हैं। ये रही फ्रेंड आज की जानकारी, मैं भी आपको जानकारी हेल्पफुल लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही जानकारी पाने के लिए चैनल से जुड़े रहिए। कुछ भी डाउट हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.